हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल shrishti kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गुड़ पारा। उसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए, उससे पहले आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने 300 ग्राम मैदा लिया है और रिफाइन। तो सबसे पहले हम मैदे का सॉफ्ट डो बनाएंगे। तो मैदे में रिफाइन डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स जितना अच्छा हम मोयम डालेंगे मैदे में उतना अच्छा हमारा गुड़ पारा बनेगा। तो इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हल्का गुनगुना पानी थोड़ा थोड़ा डाल के इसका हम सॉफ्ट डो बनाएंगे। तो इसमें अब थोड़ा थोड़ा हम पानी डाल के इसको गूँथ लेते हैं। तो मैदा यहाँ पे अच्छे से मैंने गूँथ लिया है। इसको हम ढक के 10 मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसका पारा बनाएंगे। तो 10 मिनट हो चुका है फ्रेंड्स, अब इसको हम बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम रिफाइंड पेड़े हुए बेलने में लगा लेंगे और इसके बाद हम इसको बेलेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें इसको ज़्यादा पतला नहीं बेलना है और ना ज़्यादा मोटा ही बेलना है। हम आपको बेल के दिखाते हैं कि हमें कितना पतला और कितना मोटा बेलना है इसको। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इतना मोटा इसको रखा है। अब नाइफ की हेल्प से इसको हम कट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम बीच से कट करेंगे। और उसके बाद हम इसको दोनों साइड से ऐसे कट कर लेंगे। तो अच्छे से मैंने इसको कट कर लिया है। सबसे पहले हम बीच से कट करेंगे और उसके बाद दोनों साइड से इसको थोड़ा-थोड़ा हम निकाल देंगे, जिससे इसका शेप अच्छे से आ जाए।
और इस साइड से भी हम इसको निकाल देंगे। तो अब चल रहे हैं फ्राई करने। तो इसी तरह हम उसको भी बेल लेंगे और एक प्लेट में इसको निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने बेल के अच्छे से कट कर लिया है और रिफाइन अच्छे से गर्म हो चुका है और गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे क्योंकि हमें इसे धीमी आंच में पकाना है। जितनी धीमी आंच में इसको आप पकाएंगे उतना अच्छे से अंदर भी पक जाएगा। तो गैस का फ्लेम स्लो ही रखे हैं हम। और इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे जिससे हर साइड बहुत अच्छे से पक जाए। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसको हम दोबारा फ्राई करेंगे। ऐसे फ्राई करने से बहुत क्रिस्पी हमारा गुड़ पारा बनता है। तो इसको हम दोबारा से फ्राई कर रहे हैं और इसको भी हम मीडियम पे ही फ्राई करेंगे और इसको चलाते रहेंगे जिससे हर साइड बहुत अच्छे से फ्राई हो जाए। तो बहुत अच्छे से हमारा पारा फ्राई हुआ है और बहुत ही क्रिस्पी है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसके बाद हम कढ़ाई में गुड़ डाल रहे हैं। यहाँ पे 300 ग्राम गुड़ लिया है और थोड़ा सा ही पानी डालेंगे जिससे गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। और गैस का फ्लेम स्लो ही रखा है। तो गुड़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम पारे डाल देंगे और इसको चलाते रहेंगे और ठंडा हो जाएगा तो बहुत अच्छे से हमारा पारा एक एक अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से पारा हमारा एक एक अलग हो चुका है। तो आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसको बनाइएगा, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा।